हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। आज मैं आपको कक्षा तीन का हिंदी विषय पढ़ाने जा रही हूँ। तो अब हम द्वितीय सत्र का पढ़ रहे हैं। तो द्वितीय सत्र में पाठ बारह जो हमारा दिया है, बरखा आई। पाठ बारह हमको क्या दिया है बच्चों? बरखा आई। इसके गीतकार कौन है? रमेश मिलन। कौन है इसके गीतकार? रमेश रमेश मिलन। इसके गीतकार कौन है? रमेश मिलन। पाठ बारह बरखा आई। तो इसके विषय में आज हम पढ़ेंगे। तो बरखा आई बरखा आई, डाल डाल हरियाली छाई। काले काले बादल आए, उमड़ उमड़ कर नप्पर छाए। बिजली चमचम चमक चमक दिखाए, रिमझिम रिमझिम बूंदे आई। डाल डाल हरियाली छाई, पात पात पर खुशियाँ आई। सूखी नदियाँ जल भर लाई, धरती पर खुशहाली आई। कोयल कुक कुक हर हर हरसाए, पीहू पीहू पपीहा गाए। काला का काला बादल गड़गड़ गाए, मोर नाच नाच लहराए। ऋतु सुहानी है मन भाई, बरखा आई बरखा आई। तो बच्चों, ये कविता क्या है, हमको पढ़नी है। तो ये कविता हम पढ़ेंगे, उस पे ही हमको ये कविता का भावार्थ ही हम समझेंगे। एक बार मैं आपको फिर से इसको पढ़ के सुनाऊं और राग में पढ़नी है। तो बरखा आई बरखा आई, डाल डाल हरियाली छाई। बरखा आई बरखा आई, डाल डाल हरियाली छाई। काले काले बादल आए, उमड़ उमड़ कर नभ नभ पर छाए। बिजली चमचम चमक दिखाए, रिमझिम रिमझिम बूंदे आई। डाल डाल हरियाली छाई, पात पात पर खुशियाँ आई। सूखी नदियाँ जल भर लाई, धरती पर खुशहाली आई। कोयल कुक कुक हरसाए, पीहू पीहू पपिया गाए। काला बादल गड़गड़ गाए, मोर नाच नाच लहराए। ऋतु सुहानी है मन भाई, बरखा आई बरखा आई। तो बच्चों, अब मैं इसका आपको कविता का भावार्थ समझा देती हूँ। तो देखो, बरखा आई बरखा आई, डाल डाल हरियाली लाई। तो वर्षा ऋतु क्या है? बरसात की ऋतु आ गई, पेड़ों की डालियाँ हरी भरी हो गई। वर्षा ऋतु आ गई, पेड़ों की डालियाँ हरी भरी हो गई। अब काले काले बादल आए, उमड़ उमड़ कर नप्पर छाए। बिजली चमचम चमक दिखाए, रिमझिम रिमझिम बूंदे लाए। तो क्या है? काले काले बादल आकाश में उमड़ उमड़ कर छा गए। क्या हुआ? काले काले बादल आकाश में उमड़ उमड़ कर छा गए। बिजली रह रह कर चमक रही। क्या है? बिजली रह रह कर चमक रही और पानी की बूंदें रिमझिम बरस रही। क्या हुआ? और पानी की बूंदें रिमझिम बरस रही।
डाल डाल हरियाली छाई, पात पात पर खुशियाँ आई, सूखी नदियाँ जल भर लाई, धरती पर खुशहाली आई। पेड़ों की डालियाँ हरी भरी हो गई, उनकी पत्तियाँ पर खुशियाँ की झलक दिखाई देती है। क्या है? पेड़ों की डालियाँ हरी भरी हो गई, उनकी पत्तियों पर खुशियों की झलक दिखाई देती है। पानी बरसाने के कारण सूखी सूखी नदियाँ, नदियों में पानी भर गया। क्या है? पानी भर जाने के, सॉरी, पानी बरसने के कारण सूखी नदियों में पानी भर गया। इससे धरती पर खुशी छा गई। क्या हुआ? इससे धरती पर खुशी छा गई। कोयल कोयल कुक कुक हर हर साए, पीहू पीहू पपीहा गाए, काला बादल गड़गड़ गाए, मोर नाच नाच लहराए। तो वर्षा ऋतु में कोयल कूक कूक कर कर अपनी खुशी प्रकट करती है। क्या है? वर्षा ऋतु में कोयल कूक कूक कर कर अपनी खुशी प्रकट करती है। पपीहा पीहू पीहू करके गाने लगा है। काले काले बादल गड़गड़ की आवाज़ करते गा रहे हैं। इस ऋतु में मोर मस्ती में पर फैलाकर नाचते हुए लहराते लहराते रहते हैं। क्या है? वर्षा ऋतु में कोयल कुकुर अपनी कुक कर कर अपनी खुशी प्रकट करती है। पपीहा पीहू पीहू गाने लगता है। काला काल, काले काले बादल गड़गड़ की आवाज़ करते हुए गा रहे हैं। काले काले बादल जो है वो गड़गड़ की आवाज़ करते हुए गा रहे हैं। मोर मस्ती में पंख फैलाकर नाच रहा है। मोर मस्ती में मस्ती में पंख फैलाकर नाचते हुए लहरा रहा है। ऋतु सुहानी है, मन भाई बरखा आई बरखा आई। तो वर्षा ऋतु बहुत सुहानी और मन को अच्छी लगने वाली। क्या है? वर्षा ऋतु बहुत सुहानी और मन को अच्छी लगने वाली है। तो बच्चों, मैंने ये कविता भी पढ़ ली है और कविता का भावार्थ भी समझा दिया और अब आप इसके आगे हम जो इसका स्वाध्याय है वो देखेंगे। देखो, शब्दार्थ है जो पहले हमारे शब्दार्थ देखेंगे। वर्षा सॉरी बरखा तो वर्षा या बारिश। क्या है? बरखा तो वर्षा या बारिश। नभ तो आकाश। क्या है? नभ तो आकाश। पात तो पत्ता। क्या आएगा? पात तो पड़ता। हर्षाए तो खुश होना। तो इस तरह से ये शब्दार्थ हैं। और अभ्यास, बच्चों ये स्वाद, ये किताब का जितना ज़्यादातर स्वाध्याय है वो मैंने इसमें कम लिखा है। आगे मैंने आपको स्वाध्याय पोथी में करवाया है तो स्वाध्याय पोथी में मैं आपको कल स्वाध्याय पोथी का पढ़ा दूँगी तो उसके फ़ोटो मैं आपको भेज दूँगी। तो आज देखो प्रश्न नंबर एक है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए।
तो यहाँ पे ये प्रश्नों के जो उत्तर हैं वो प्रश्न के उत्तर मैंने स्वाध्याय पोथी में करे हैं। तो मैं आपको जब पढ़ाऊंगी स्वाध्याय पोथी का, कल के पीरियड में मैं आपको स्वाध्याय पोथी में पढ़ाऊंगी, तो ये आपको पढ़ना है और उसमें प्रश्न के उत्तर भी हैं। तो अब आगे इसका मैं जो छोटा छोटा है आपको किताब में वो करा देती हूँ और बाकी का जो लिखने वाला है वो स्वाध्याय पोथी में मैंने करवाया है। अब प्रश्न नंबर दो, उदाहरण के अनुसार शब्द कविता में से ढूंढकर लिखने हैं। तो देखो कोई पहला उदाहरण क्या दिया है, डाल डाल। क्या दिया है, डाल डाल। तो फिर मैंने क्या लिखा है, काले काले, उमड़ उमड़, चमचम, रिमझिम, पात पात, कुकू, गड़गड़, नाच नाच, बरखाई बरखाई। इस तरह से जितने कविता में हमको शब्द दिए थे वो शब्द चुनकर मैंने यहाँ आपके यहाँ पे किताब में लिखा है। फिर आगे देखो यहाँ पे भी स्वाध्याय दिया है, तो ये क्या है, प्रश्नों के उत्तर ही हैं। तो ये प्रश्न के उत्तर मैंने स्वाध्याय पोथी में लिखे हैं, तो आपको स्वाध्याय पोथी में करवाऊंगी। प्रश्न नंबर दो, निम्नलिखित खाली जगह भरनी है। तो पहले देखो, बरखा आई बरखा आई, डाल डाल हरियाली छाई। क्या हुआ, बरखा आई बरखा आई, डाल डाल हरियाली छाई। तो क्या लिखेंगे खाली जगह में, हरियाली लिखेंगे। दूसरा है काले काले बादल आए, उमड़ घुमड़ कर खाली जगह पर छाए। तो किस पे छाए, नभ पर छाए। किस पे छाए, नभ पर छाए। फिर तीसरा है सूखी नदियां जल भर लाई। तीसरा सूखी नदियां जल भर लाई, धरती पर खाली जगह लाई। तो क्या लाई, खुशहाली लाई, धरती पर खुशहाली लाई। चौथा है काला बादल गड़गड़ गाए, खाली जगह नाच नाच लहराए। तो कौन लहराए, मोर। कौन लहराए, नाच नाच मोर लहराए। फिर तीसरा है सही जोड़े बनाइए। तो पहला है बिजली चमचम चमक चमक दिखाए। तो क्या आएगा, बरखा आई बरखा आई। पहले क्या लिखेंगे, बरखा आई बरखा आई। सही जोड़ के बनाने हैं तो पहले में हम क्या करेंगे, बरखा आई बरखा आई लिखें। फिर दूसरा है कोयल कूक कूक हरसाए। क्या है, तो इसका उत्तर क्या करेंगे, पीहू पीहू पपीहा गाए। क्या है, पीहू पीहू पपिया गाए। अब तीसरा है डाल डाल हरियाली छाई। तो क्या आएगा, तीसरा है डाल डाल हरियाली छाई। तो क्या आएगा, पात पात पर खुशियाँ आई। क्या है, पात पात पर खुशियाँ आई। चौथा है ऋतु सुहानी है मन भाई। तो क्या आएगा, रिमझिम रिमझिम बूंदे आई। क्या है, रिमझिम रिमझिम बूंदे आई। अब देखो बच्चों, यहाँ पे काव्य पंक्तियाँ जो दी है वो आपको अपनी किताब में से ही देख के करनी है। तो इसके आगे का जो स्वाध्याय है वो मैं आपको आगे के स्वाध्याय पोथी के अंदर जो मैंने करवाया है वो आपको कल मैं समझाऊंगी। अब देखो प्रश्न नंबर पाँच समानार्थी है, तो बरखा तो बरसात है, जल तो पानी है, बादल तो मेघ है, धरती तो ज़मीन है, नभ तो आकाश है, मोर तो मयूर है, नदी तो सरिता है, कोयल तो कोकिल है। इस तरह से ये हमारे समानार्थी है। प्रश्न नंबर छः, शब्दकोश के क्रम में लिखिए। तो पहला क्या है? चमक, खुशियाँ, पपीहा, सुहानी, काला। तो ये क्या दिया है हमको? शब्द दिया। अब इनको हमको कक्कावारी से गोठने, यानी पहले कौन सा आता है तो क्या आएगा? काला। क्या आएगा? काला। फिर दूसरा आता है खुशियाँ, फिर तीसरा आता है चमक, फिर चौथा आता है पपीहा, फिर पांचवा आता है सुहानी। इस तरह से हमको क्या ये करना है। अब प्रश्न नंबर सात है, नीचे दिए गए प्रत्येक शब्द के दो दो वाक्य बनाने हैं। तो देखो पहला क्या है? हरियाली। तो हरियाली के बारे में हमको जो भी आता है वो लिखना है। हरियाली है, दूसरा बूंद है, खुशी है, ऋतु है, मन है, वो आपको अपने आप से लिखना है। आपको नहीं आते हैं तो स्वाध्याय पोथी में भी दिया है, उसमें से मैं आपको करा दूंगी। इसमें भी कलरों के बारे में लिखना है, तो इतना तो आपको बच्चों आना ही चाहिए। आपको नहीं आएगा तो मैं स्वाध्याय पोथी में कराऊंगी, तब आप देख के किताब में लिख देना। प्रश्न नंबर नौ है, उदाहरण के अनुसार लिखिए। तो देखो कोयल कुक कुक, क्या है? कोयल कुक कुक। पपीहा, कोयल कुक कुक, कोयल कुक कुक, कबूतर गुगू, पपीहा पीहू, कौआ काका, मोर पीहू, तोता मीठू मीठू, चिड़िया चींची, बतख घूघू। तो इस तरह से हमको ये करना है। प्रश्न नंबर दस, नाव का चित्र हमको बनाना है और नाव के बारे में हमको यहाँ पे लिखना है। तो बच्चों आज मैंने पाठ नंबर बारह आपको जो पढ़ा है बरखाई बरखाई, वो मैंने आपको किताब में ही पढ़ा है। अब कल के पीरियड में मैं आपको स्वाध्याय पोथी के अंदर भी पढ़ाऊंगी, ठीक है बच्चों। आज के लिए इतना ही, आगे के वीडियो में आगे पढ़ाऊंगी, ठीक है। Thank you.